पूरा परिवार घर में सो रहा था तो अचानक फ्रिज में शौट शर्कित हुआ और फ्रिज के भीतर कंप्रेसर में ब्लास्ट हो गया जिसके कारण ब्लास्ट होने की वज़ा से आग ने पूरे कमरे को अपनी चपेट में ले लिया आग लगने के कारण एक तीन वर्ष ये बच्छी की धर्दनाक मौत हुई है जब कि उसके माता पिता हाथे में गंबीर रुप से घायल हुए है जिसमें उनके पिता की हालत को गंबीर देखते हुए पीजी आई चर्णिगर्ड रेफर कर दिया गया है जहां पर अभी भी उनके हालात गंबीर है जब कि हाथे में घायल महिला प्राद में कुपचार के बाद उन्हें घर भीज दिया गया है फिलहाल बच्चों का शवव पंजाब की भरत गड़ स्टविला इस्पताल में पोस्ट माटम के लिए रखा गया है जिसका पोस्ट माटम मंगलवार को होने के बाद शवव परिजनों को अंतल संसकारों के लिए सौब दिया जाएगा आपको बता दें कि इस अंग्निगांड में पूरे परिवार का रो रोकर हाल बेहाल है जहां इस हथसे में एक तीन वर्शी है पच्चे बेहान की मौत हो गई है और उसके पितास पतनाम जुन्दगी और मौत से पीजियाई चानिगड में लड़ रहे हैं परिवार पर टू सरकार की ओर से हर संभवों मदद का आशवासन ने दिया गया है और बावा हरदीव सिंग की ओर से पीड़ित परिवार को आर्थिक मदद के तौर पर फौरी राहत्तर राशी दस हजार दी गई है तो पूरे कमरे में आग पहल गी और एक तीन साल के बच्चा है उसकी डेथ हो गी है दो उसका फादर है उसके ज्यादा जड़ गया है और जो उसकी मिसी यह उसके भी मुह पे लगी है बाकी अंदर सारा कुछी जड़ गया है नुक्सान बहुत हो गया यह जितने भी बेड़ बुड़ साथ का कमरे थे उनके में भी परवाब पड़ा है उसके जो फादर है उसके भी मुह पे लगी है एक ही शट के इनके तीन चर सब कुछ तबाह हो गया है सब कुछ ही खत्मी है यह गिल्कुल ही कुल कारण पता लग गया यह विकारण का यह बता रहेंगे शोट सब्सक्राब करें और बैड आइकन को दबाना ना भूले ताकि हर ख़बर की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे